Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Samaa podcast. आज मैं बात करूंगी ना तो सियासी ना तो कोई संजीदा किस्म की बात। आज हम बात करेंगे हल्की सी लाइट और ऐसी जो कि आपको पसंद भी आएगी। मैं बात करूंगी ट्रैवलिंग पे, ट्रैवलिंग के ऊपर। देखिए, ट्रैवलिंग का तो मुझे भी बहुत शौक़ है, ट्रैवलिंग का मुझे पता है कि आप लोगों को भी बहुत शौक़ है, और जिसको नहीं है उसको ये समा पॉडकास्ट आज का देखने के बाद शौक़ आ ही जाएगा, उसको चढ़ ही जाएगा। और शौक़ का भी क्या मोल है। जब मैं बात करती हूँ ट्रैवलिंग की, ट्रैवलर्स की, ट्रैवलॉग्स की, ट्रैवल डायरीज़ की, तो ऑब्वियसली ट्रैवलिंग एक ऐसी हॉबी है, एक ऐसी एक्टिविटी है जो कि कभी भी रायगा नहीं जाती। It's never being wasted. वो क्यों? क्योंकि ट्रैवलिंग से आपको एक्सपोजर मिलता है। You are always able to polish your skills, observations ज़रा शार्प हो जाती हैं, एक्सपीरियंसेस स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, you are able to create awareness and much more. नए लोगों से मिलना जुलना होता है, मतलब बहुत कुछ होता है ट्रैवल में। ऑब्वियसली हम बहुत कुछ आज जानेंगे, सीखेंगे और पता भी करेंगे, लेकिन किससे? आज हमारे साथ हमारे स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, मिस्टर Taufeeq Butt. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल ठीक, आप कैसी?
Thank you.
बहुत शुक्रिया।
So here we go. Yes, we have Mr. Taufeeq Butt Sahab here at Samaa Podcast today. And today we are not going to talk anything political, socio-economic. Yes, we are going to talk and discuss about his travelogues, his travel diaries. He is a great traveler. इन्होंने दुनिया के बहुत से ममालिक में सैर की है, उनको जाना है, पहचाना है, कोने कोने करीब करीब से उनको जैसे कहते हैं ना कि ऑब्जर्व किया है। He has gained much greater experiences. So मैं हर एक चीज़ पूछूंगी आज इनसे, और जनरली मैं कुछ ऐसी बातें भी पूछूंगी कि ज़ाहिर है वो जब जाते हैं तो एक पाकिस्तानी की हैसियत से जाते हैं, तो वहाँ के लोग, वहाँ के ओवरसीज़ में जो रहते हैं, अंग्रेज़ को भी कह दें कि चले फ़ॉरेन जो होते हैं वो किस तरह से रिस्पॉन्स देते हैं पाकिस्तानियों को, और इसके अलावा Pakistan के स्टैंडर्ड्स, कंसेप्शंस, परसेप्शंस के बारे में भी हम बात करेंगे कि एज अ ट्रैवल ट्रैवलर अगर आप जाते हैं तो वो किस तरह से मेंटेन रहते हैं, वहाँ के लोग क्या बयान करते हैं Pakistan के बारे में, सब कुछ आज बात करेंगे। तो चलिए आइए बात करते हैं। सर मुझे ये बताएं कि ट्रैवलिंग का शौक़ आपको कब हुआ?
शौक़ से पहले एक मौका मिला मुझे जब मैं गवर्नमेंट कॉलेज Lahore में था तो एक मुशायरा हुआ था नॉर्वे में। उस वक्त अताउल हक कासमी साहब, अमजद इस्लाम अमजद साहब ये एम ई ओ कॉलेज में पढ़ाते थे। तो मैं अपना जो गवर्नमेंट कॉलेज का मैगज़ीन था रावी, उसका एडिटर था और उसमें मेरी आ, कलाम छपता था, मेरी गज़लें और नज़में छपती थी जो उन्होंने पढ़ी हुई थी और उनके साथ एक ताल्लुक़ भी था। उन्हें हमने गवर्नमेंट कॉलेज Lahore में बुलाया कई तकरीबात में। तो उन्होंने मुझे कहा, अताउल हक कासमी साहब ने, कि नॉर्वे में एक मुशायरा हो रहा है तो हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ चलें। तो मेरे लिए तो ये एक बहुत ही इज़्ज़त की बात थी, लेकिन मैंने उनसे पूछा कि मैं तो अभी बिल्कुल स्टूडेंट हूँ, मेरा बैंक बैलेंस कोई नहीं है, इवन मेरा अकाउंट भी कोई नहीं है, तो कैसे ये आप मुझे नॉर्वे लेके जाएंगे और ये एक यूरोप का बेहतरीन मुल्क है, तो वहाँ पे मैं कैसे जा सकता हूँ और मेरा वीज़ा कैसे लगेगा?
जी।
तो उन्होंने मुझसे कहा कि ये सारा इंतज़ाम हमारे मेज़बान करेंगे जो नॉर्वे में मुशायरा करवा रहे हैं। तो मैं पहली दफ़ा एक बड़े अदीबों और शायरों के साथ नॉर्वे गया, जिसमें मुज़फ़्फ़र वारसी साहब भी थे, जिसमें अमजद इस्लाम अमजद साहब थे, अताउल कासमी साहब थे, डॉक्टर अजमल नियाज़ी साहब थे, हसन रिज़वी थे और भी कुछ लोग थे, शहज़ाद अहमद बहुत बड़े शायर हैं। तो वहाँ पे मैं गया और पहली दफ़ा मैंने देखा एक गोरा मुल्क, एक खूबसूरत मुल्क देखने का मुझे मौका मिला। तो फिर उसके बाद बस ऐसा पाँव में चक्कर आया, सफ़र का ऐसा शौक़ पैदा हुआ कि फिर अब तक ख़त्म ही नहीं हुआ।
अच्छी बात है, I am impressed, होना भी चाहिए। There is always a kick start required.
और मेरा एक शेर है, मेरा एक शेर है मेरी गज़ल का कि हुई है गुम यूँ नज़र सफ़र में, गुज़र गया दिन सफ़र सफ़र में। तो यहाँ तो अब मुझे लगता है कि ज़िंदगी गुज़र गई है सफ़र में, सफ़र करते हुए।
Nice. नहीं नहीं अच्छी नहीं नहीं, ये बहुत अच्छी बात है कि आप ट्रैवल करते हैं और हमेशा से इंसान, हर किसी को ऐसा होना चाहिए, ट्रैवलिंग करते रहना चाहिए। उससे ना तो कि आपको सीखने को बहुत कुछ मिलता है, बल्कि आपका अपना माइंड भी फ्रेश होता है। ये तो मुझे लगता है कि आपका अपना माइंड भी फ्रेश होता है, you feel you feel elated, happy, relaxed as well.
ऐसे ही बिल्कुल ऐसे।
So sir मुझे ये बताएं कि आपने दुनिया में किन किन ममालिक की सैर की हुई है, किन किन कंट्रीज़ को आपने देखा हुआ है?
यूरोप के तो मेरा ख्याल है कि शायद ही कोई मुल्क ऐसा हो जहाँ मैं नहीं गया। यूरोप तो मैं बहुत गया हूँ। स्विट्ज़रलैंड मुझे बहुत पसंद है, इटली मुझे बहुत अच्छा लगता है, स्पेन मुझे बहुत अच्छा लगता है, जर्मनी बहुत अच्छा लगता है। ख़ास तौर पे इटली का एक जो खूबसूरत शहर है जो पानी पे है वो वेनिस, तो वेनिस मुझे बहुत अच्छा लगता है।
जी जी जी।
यूरोप गया हूँ, अमेरिका, कनाडा और बरतानिया और मिडल ईस्ट सारा, तो बहुत सारे मुल्कों में गया हूँ मैं। जापान ख़ास तौर पे मैं ज़िक्र करना चाहूँगा कि जापान का तजर्बा जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ़ था। आ, बहुत मुझे वहाँ पे सीखने को मिला, आ, बहुत कुछ उनकी जो उनका कल्चर था, उनका जो रहन सहन है, उनके जो तौर तरीके हैं, उनका लोगों से मिलना, उसने मुझे बहुत मुतासर किया जापान ने।
मुझे ये बताएं कि अब तक आपने जितनी भी कंट्रीज़ को देखा है उनमें से सबसे ज़्यादा खूबसूरत, सबसे ज़्यादा प्यारा कौन सा लगता है आपका मुल्क?
सबसे ज़्यादा खूबसूरत तो मुझे अपना ही मुल्क लगता है। ये सिर्फ कहने की बात नहीं, आम तौर पे रवायती अंदाज़ में ये कहा जाता है।
हम्म।
आ, ऐसे ऐसे खूबसूरत इलाके हैं Pakistan में। Pakistan की बदकिस्मती ये है कि Pakistan को आज तक अच्छे हुक्मरान नहीं मिले।
जी।
जब imran khan साहब इक़्तिदार में आए थे तो अभी पिछले जो है प्रोग्राम में भी मैंने अर्ज़ किया था, तो मैंने उन्हें कहा था कि अपनी सियाहत जो है उस पर ख़ास तवज्जो दें। हमारे शुमाली इलाका जात जो हैं वो इतने इतने खूबसूरत हैं कि आप अगर वहाँ पे डेवलपमेंट की जाए, अगर वहाँ पे जो हमारा मवासलाती निज़ाम है वो ठीक किया जाए, रोड्स जो हैं वो बेहतर की जाएँ, तो आप यकीन करें कि ये जो हम लोग जो हैं खूबसूरती देखने के लिए इतने पैसे खर्च करते हैं और दुनिया में जाते हैं और यूरोप में जाते हैं और दूसरे मुल्कों में जाते हैं, वहाँ पे हमें जाने की ज़रूरत ही महसूस ना हो।
जी। जी, you right.
इतनी इतनी खूबसूरत झीलें हैं, दरिया हैं, पहाड़ हैं इतने इतने खूबसूरत, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि हमारे हुक्मरानों ने इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी।
हम्म,
आ, मैं ये समझता हूँ कि जितनी जितने लोग Pakistan से बाहर जाते हैं खूबसूरती देखने के लिए, शायद इससे कहीं ज़्यादा बाहर से लोग आएँ Pakistan में खूबसूरती देखने के लिए, अगर हम अपने इन इलाकों को जो है वो ज़रा यहाँ का जो सिस्टम है वो ठीक कर लें,
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा आपने। और एक, हमारी इकोनॉमी भी स्ट्रांग हो जाए इसी के थ्रू।
स्ट्रांग हो जाए। बिल्कुल सियाहत, अभी आप देखिए कि आप आपके बिल्कुल करीब है दुबई, यूएई, यहाँ की आप मिसाल ले लें कि किस तरह से उन्होंने जो है वो सिर्फ एक ही चीज़ उन्होंने इंश्योर की, टूरिज़्म और सिक्योरिटी।
बिल्कुल, इनके पास सिर्फ एक ही है, टूरिज़्म।
तो आप देखें कि पूरी दुनिया जो है वो वहाँ पे आती है। अभी मैं रिसेंटली वहाँ पे गया हुआ था और मैंने देखा कि न्यू ईयर के लिए जो है वो मुझे लगता था कि सारी दुनिया जो है वहाँ पे आई हुई है यूएई में। तो हमारी बदकिस्मती ये है कि हम इस तरफ आ, हमने तवज्जो नहीं दी, इसीलिए हमें जो बाहर की दुनिया है वो ज़रा ज़्यादा खूबसूरत लगती।
बिल्कुल ठीक बात की आपने। सर मुझे ये बताएं कि आपने इतने कंट्रीज़ को देखा है, तो सबसे बेहतर सिस्टम आपको किस मुल्क का लगा है?
आ, हर मुल्क का एक अपना निज़ाम है। आ, हमारे यहाँ तो कोई निज़ाम है ही नहीं ना। हर मुल्क का एक अपना निज़ाम है और वो निज़ाम, वो सिस्टम कायम रहते हैं। हुक्मरानों के आने जाने से सिस्टम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म,
हमारे यहाँ तो ये होता है कि नए हुक्मरान आ जाते हैं तो वो अपना सिस्टम ले आते हैं, पुराना सिस्टम ख़त्म, फिर उसके बाद हुक्मरान आए तो वो अपना सिस्टम ले आते हैं।
you right.
दुनिया में ऐसे नहीं होता। जिन मुल्कों ने तरक्की की है उन मुल्कों के सिस्टम जो हैं वो तब्दील नहीं होते, उसमें बेहतरी लाई जा सकती है। उसमें वो अपनी पार्लियामेंट के ज़रिए या जो भी उनका निज़ाम है उसके ज़रिए वो अपनी सिस्टम में बेहतरियाँ लाते हैं और उसको ज़्यादा जो है वो लोगों के लिए वो ऐसा बना देते हैं कि जिससे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे। लेकिन मैं अगर ख़ास तौर पे बात करूँ, अगर आप ख़ास तौर पे पूछ रही हैं, तो आप यकीन करें कि मैं समझता हूँ पूरी दुनिया में जितने मुल्कों में मैं गया हूँ, मैं पूरी दुनिया कह रहा हूँ, यानी पूरी दुनिया में जितने मुल्कों में मैं गया हूँ तो जापान के सिस्टम का कोई मुकाबला नहीं है। जापान एक मैं ये समझता हूँ कि दुनिया में अगर कोई कौम सही मानों में कौम कहलवाने के हकदार हैं तो वो जापानी हैं और अपने सिस्टम की बुनियाद पे हैं। उनका सिस्टम इतना खूबसूरत और इतना, मसलन मैं आपको बताऊं, वहाँ पे आ, आ, कोई एक शख्स जो है वो आ, कार लेके बाहर नहीं जा सकता।
Hmm.
अगर वो बाहर जाएगा तो वहाँ पे इतना ज़्यादा रोड टैक्स उसको देना पड़ेगा कि वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। वहाँ का सिस्टम, वहाँ की गवर्नमेंट ये कहती है कि भाई इस गाड़ी में तो पांच लोगों की गुंजाइश है, आप अगर अकेले ये गाड़ी लेके बाहर निकले हैं तो आपने हमारा जो ट्रैफिक सिस्टम है उसको ख़राब किया है। आ, अगर उसमें दो लोग होंगे तो टैक्स कम हो जाएगा, तीन लोग होंगे और टैक्स कम हो जाएगा, चार लोग होंगे टैक्स और कम हो जाएगा, पांच लोग होंगे टैक्स बिल्कुल नहीं होगा। वो ये कहते हैं कि हमने अपना जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो इतना आसान और इतना इजी किया हुआ है, तो फिर आप एक पूरी गाड़ी लेके रोड पे क्यों आते हैं, आपको नहीं आना चाहिए।
Point.
इसी तरह वहाँ पे एक सिस्टम है कि अगर आप एक बच्चा पैदा करते हैं तो वो समझते हैं कि रियासत और हुकूमत उसकी ज़िम्मेदारी है। अगर आप दूसरा बच्चा पैदा करेंगे तो आपको उसका टैक्स देना पड़ेगा जो है। फिर इसी तरह इसी तरह आप देखिए कि सिक्योरिटी का वहाँ पे ये आलम है कि आप ज़रूरी नहीं है कि जब आप घरों से बाहर जाएं तो आप घर को लॉक करके जाएं। आप जब घर से बाहर होते हैं तो घर के बाहर रेड लाइट जलती है, जब आप घर में होते हैं तो ग्रीन लाइट जल रही होती है, जिसका मतलब यह है कि आप घर में हैं। और अगर तीन दिन से ज़्यादा वहाँ पे रेड लाइट घर के बाहर जलती है तो वहाँ पे वो अमला आता है मुतलका, जिसको सिटी काउंसिल कहते हैं, वो आता है, वो आके सारे घर की सफाई करते हैं, उसके निज़ाम को देखते हैं।
Very nice.
और ये हो ही नहीं सकता कि वहाँ से कोई चीज़ जो है वो इधर उधर हो जाए।
Amazing.
इसी तरह आप देखिए कि वहाँ पे जो आ, पुलिस स्टेशंस हैं वो वेलफेयर का काम करते हैं, कोई वहाँ पे क्राइम नहीं है, फ़ारग बैठे हुए हैं और उनसे सफाई का काम लेते हैं पुलिस वाले, और इस तरह के बहुत से काम करते हैं।
Hmm.
तो पुलिस का एक बिल्कुल मुख्तलिफ कंसेप्ट जो है वो वहाँ पे हमारे सामने आता है। झूठ का वहाँ पे कोई तसव्वुर ही नहीं है। उनकी जो डिक्शनरी है, उनकी जो लुग़त है, उसमें झूठ का आ, कोई मुतबादल लफ्ज़ ही नहीं है। उनको समझाना पड़ता है कि झूठ ये होता है। जैसे मैंने एक आ, आ, जो जापानी ख़ातून थी, तो मैंने ऐसे ही उनसे पूछा, मैंने कहा जी कि आपके इधर जो है मलावट की जिस तरह, तो मैंने कहा मलावट की जो है वो क्या सज़ा है आपके जापान के कानून में? तो उसको ये नहीं पता था कि ये मलावट क्या होती है, उसको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। मैंने उसको समझाने की कोशिश भी की, लेकिन उसको उसकी बात समझ में नहीं आई कि ये क्या होता है कि मलावट। हमारे यहाँ आप देखें कि क्या, तो जब हम अपने सिस्टम से उस उनके सिस्टम को कंपेयर करते हैं, उनके सिस्टम का मवाजना करते हैं, तो हम सोचते हैं कि यार हमारे तो आज अगर Pakistan में नेक नीयत और दयानतदार हुक्मरान आ जाएं तो शायद उनके मकाम तक पहुंचते पहुंचते हमें कई सौ साल जो हैं वो लग जाएंगे।
सौ साल लग जाए।
तो जापान जो है, अच्छा फिर उस कौम में, मैंने कौम इसलिए कहा कि उस कौम में आजिज़ी बहुत है, इतनी आजिज़ी है कि मतलब आप वहाँ पे जाएं किसी दुकान पे शॉपिंग करें तो वहाँ पे जब आप बिल पे करते हैं तो वो आपके सामने झुक जाते हैं।
बिल्कुल।
वो ये कहते हैं, आप उनसे पूछें कि आपका मज़हब क्या है, तो वो कहते हैं कि हमारा मज़हब काम है। आप उनसे पूछें कि आपका खुदा कौन है, तो वो कहते हैं कस्टमर, ये हमें पे करता है। तो वो कस्टमर की इतनी रिस्पेक्ट करते हैं, झूठ नहीं बोलते, दो नंबरियां नहीं करते, मलावट नहीं करते, आ, उनमें एक आजिज़ी है। और आपको पता है कि आजिज़ी जो है वो अल्लाह ताला को कितनी पसंद है, फिर अल्लाह तरक्की भी देता है। तो मैं ये समझता हूँ कि जापान में मुझे बड़ा मज़ा आता है। और Pakistan के अलावा अगर मुझे कभी आ, कोई कहे कि जी आप कहाँ रहना पसंद करेंगे, तो उनके जापान के सिस्टम की वजह से मैं जापान में रहना पसंद करूँगा। वहाँ पे हमारे जो Pakistan के एम्बेसडर इम्तियाज़ साहब, इम्तियाज़ अहमद ख़ान, तो वो मैं जब कुछ तीन साल पहले जापान गया तो वो एम्बेसडर थे और जापान में उन्होंने बीस साल से ज़्यादा मुख्तलिफ़ हैसियतों में जापान में उन्होंने काम किया। जापान उनका भी पसंदीदा मुल्क है। तो मैंने जापान की बहुत सारी बातें उनसे पूछी, तो मेरी तरह उनकी भी राय ये है कि दुनिया में अगर इंसानों के दरमियान अगर आप रहना पसंद करें तो जापान एक ऐसी जगह है जहाँ पे बसने वालों को वाकई सही मानों में आप इंसान कह सकते हैं।
आपने इतने माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स शेयर किए मेरे साथ जापान के, क्या मुझे लगता है कि मुझे भी जाके विज़िट करना पड़ेगा।
ज़रूर जाएं, बिल्कुल ज़रूर जाएं, ज़रूर जाएं।
बिल्कुल, I would love to visit.
वहाँ पे हमारे सफारत खाने में बहुत अच्छा अमला तैनात है।
Hmm
आप जब जाएंगी तो फिर आप बताइएगा, वो इंशाल्लाह पूरा आपकी रहनुमाई करेंगे।
thank you. मुझे ये बताएं, जब मैं बात करती हूँ Pakistan के सफ़ारत खानों की ही, तो दूसरे ममालिक में जो Pakistan के सफ़ारत खाने हैं उनमें Pakistan की बेहतरी के लिए क्या अहम किरदार अंजाम दिया जा रहा है और वहाँ के सफारत खाने किस तरह काम कर रहे हैं Pakistan के लिए?
देखिए, किसी भी मुल्क में सफारत खाना तो Pakistan की नुमाइंदगी करता है और सफारत खाने का बुनियादी काम ये होता है कि एक तो अपने मुल्क का नाम जो है वो रोशन करें, अपने मुल्क के वक़ार को अहमियत दें, तरजीह दें और उसके लिए काम करें।
जी।
और दूसरा ये कि वहाँ पे जो पाकिस्तानी रहते हैं उनके मसाइल के हल के लिए जो है वो कोशिश करें। आ, हमारे दुनिया में बेशुमार ऐसे सफारत खाने हैं जहाँ पर बदकिस्मती से ऐसे लोग तैनात हो जाते हैं कि वो आ, ये समझते हैं, वो जो आप कह लें कि एक टिपिकल ब्यूरोक्रेट टाइप लोग होते हैं अपने आप में रहने वाले, और वो अपने आप को समझते हैं कि हमें ज़रा लोगों से एक फासला रखना चाहिए, लोगों से एक दूरी रखनी चाहिए।
हम्म।
वो इसको अपने बदकिस्मती से इसको अपने मनसब का हिस्सा समझते हैं। लेकिन इसके साथ साथ बेशुमार लोग हैं, बेशुमार हमारे सफारतकार हैं जिन्होंने Pakistan का नाम रोशन कर रहे हैं, उनका वहाँ पे रहने वाले लोगों के साथ राब्ता है। अभी मैं पिछले दिनों मस्कत गया हुआ था, तो वहाँ पे इमरान चौधरी हमारे सफ़ीर हैं, उससे पहले वो स्पेन में थे, बार्सिलोना में थे। तो ये कोविड के दिनों में मुझे लोगों ने बताया कि 24 घंटे सफारत खाना जो है वो खुला रहता था कि किसी पाकिस्तानी को किसी किस्म की ज़रूरत ना पड़ जाए, और वो ख़ुद भी वहाँ पे मौजूद होते थे। तो ये एक बहुत मुझे अच्छा लगा। फिर मैं उनसे मिला भी और मैंने उनसे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पूछी और उन्होंने मुझे बताया कि कैसे उन्होंने काम किया। अभी मैं ऑस्ट्रेलिया गया हुआ था तो वहाँ पे ज़ाहिद हफीज़ चौधरी साहब हैं, तो मुझे उनके घर में बहुत देर तक उनके साथ नशिस्त हुई। तो मैं ये देख रहा था कि मेरे मेरे साथ मुलाकात के दौरान भी उन्हें जब फ़ोन आ रहे थे या जो वो काम कर रहे थे तो वो ऐसे ही था कि भाई Pakistan के लिए हमने Pakistan में किस तरह से यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में लोगों को कन्विंस करना है कि वो Pakistan में सरमायाकारी करें। वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये बहुत लोगों को कन्विंस कर रहे हैं, ख़ास तौर पे ज़राअत के शोबे में जो हुकूमत ने नई जो है वो चीज़ें कहा है कि जो ज़राई ज़मीनें हैं वो हम लोगों को दें और उसमें लोगों को सहूलतें दें ताकि लोग उस पर काम करें।
हम्म।
तो इस हवाले से वो हमारे बड़ा काम कर रहे थे। आजकल डेनमार्क में हमारे एम्बेसडर हैं शुएब सरवर साहब, ये पहले अमेरिका में लॉस एंजलिस में डिप्टी कौंसल जनरल थे। Pakistan में अमेज़ोन को Pakistan में लाने में उनका बहुत बुनियादी किरदार है। और मैं जब अमेरिका जाता था, लोग मुझे बताते थे कि किस तरह वो उनकी हेल्प करते हैं, उनकी जो यहाँ से पाकिस्तानी जाते हैं उनकी मुलाज़मतों के लिए और उनके दूसरे मसाइल को जो है वो हल करते हैं।
हम्म।
और बहुत उन्होंने शुएब सरवर साहब ने काम किया। आज भी अमेरिका में लोग उनको बहुत याद करते हैं। डॉक्टर फैसल हैं, वो आजकल हमारे यूके में एम्बेसडर हैं, उनके हवाले से भी लोग बहुत अच्छी बातें, लेकिन उसके साथ साथ दूसरे लोग भी हैं। मसलन मैं आपसे एक वाक़या शेयर करता हूँ, मैं उनका नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन यूरोप का एक मुल्क है। मैं पिछले दिनों वहाँ पे गया तो वहाँ पे एक पाकिस्तानी फैमिली थी, उनके किसी अज़ीज़ की डेथ हो गई। अब जब वहाँ से डेड बॉडी Pakistan लानी होती है तो हमारा जो सफारत खाना होता है उस मुल्क का, वो उनको फैसिलिटेट करता है, वो उनको गाइड करता है, उनकी मदद करता है कि जी ये डेड बॉडी आप Pakistan लेके, वो कोई सर्टिफिकेट भी होते हैं, कोई एन ओ सी भी होते हैं जो वहाँ से, तो वो उसके, तो वो आ, मुझे किसी ने बताया कि जी पिछले तीन रोज़ से जो उस मुल्क के एम्बेसडर हैं वो उसके जो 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 जिसकी डेथ हुई थी उनके उनकी फैमिली से मिलने से इनकारी थे, वो उन्हें मिल ही नहीं रहे थे। और उस पर ज़्यादा हैरत मुझे इसलिए हुई कि वो जो हमारे एम्बेसडर साहब थे आ, वो ख़ुद कैंसर के मरीज़ थे। तो मैंने सोचा कि अगर ये लोग जो ख़ुद एक तकलीफ़ से, एक आजमाइश से गुज़र रहे हैं, ये अगर लोगों की आजमाइश को, लोगों की तकालीफ को, लोगों के दुख को नहीं समझेंगे तो फिर कौन समझेगा। मैं ये समझता हूँ कि हमारे जो वज़ारत ख़ारजा है उसको ये चाहिए कि जब किसी को बतौर सफ़ीर किसी मुल्क में तैनात करे, उसकी पोस्टिंग करे, तो कम से कम ये देख लें कि उसके इंसानी रवैये कैसे हैं। ये एक बड़ी बुनियादी चीज़ है जो कि देखनी चाहिए।
ये लीडरशिप क्वालिटीज़ होती हैं और अगर ये नहीं है तो फिर I don't think so कि you deserve that seat जिसके लिए आपको तैनात किया जाए।
जी
ज़ाहिर है अगर आपको इतनी बड़ी पोजीशन दी जाए तो ऑब्वियसली आप उसको निभाएं, ईमानदारी से निभाएं, otherwise there is no use to have that seat.
जी बिल्कुल।
Simple. मुल्क का नाम नहीं शेयर करेंगे आप?
इसलिए कि हमारे वो जो यूरोप में हमारे वो जो सफ़ीर साहब हैं, मैंने जिस तरह आपको बताया कि वो ख़ुद एक आजमाइश से गुज़र रहे हैं, तो अल्लाह उन्हें सेहत सलामती अता फ़रमाए।
यूरोप में है, अल्लाह रहम करे। हाँ जी, आमीन, बेशक आमीन।
तो ये आ, मैं नहीं चाहता कि मैं उनकी जो
हमें इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सा मुल्क था, लेकिन हमारी यही कोशिश और दुआ है कि जो भी हो बेहतरी हो और आइंदा से लोग एक दूसरे को देख के सीखें, ताकि ये जो होती हैं इस तरह की मिसलेनियस इरेलीवेंट एक्टिविटीज़ वो ना हो, ताकि कोई भी इससे मुश्किल में ना, किसी के लिए भी मुश्किल ना आए। सर मूविंग ऑन, मुझे ये बताएं, जब मैं बात करती हूँ अब Pakistan के जो सफारत खाने हैं दूसरे ममालिक में और उनमें तैनात किए गए सफ़ीर, वो कितना संजीदा किरदार अदा कर रहे हैं Pakistan की सॉफ्ट इमेज को, Pakistan की इमेज को बिल्ड करने में, डेवलप करने में? उधर
उन्हें संजीदा किरदार अदा करना चाहिए।
नहीं करे यानी कि
आ, मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ हमें ये भी देखना चाहिए कि क्या Pakistan में कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं कि उनको अपना ये किरदार अदा करने में आसानी हो। अब दुनिया को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता।
हम्म।
अब ये थोड़ी है कि Pakistan में जो है वो करप्शन और इस तरह की जो दूसरी चीज़ें हैं और ये चीज़ें जो हैं वो आम हो, Pakistan में नाइंसाफ़ी हो, Pakistan में लोगों पे जुल्म हो रहा हो, Pakistan में इदारे अपना काम ना कर रहे हों, तो हमारे वो जो सफ़ीर हैं वो कैसे वहाँ लोगों को कन्विंस कर सकते हैं, कैसे Pakistan का एक सॉफ्ट इमेज जो है वो उसको, क्योंकि अब ये सोशल मीडिया का दौर है, मीडिया का दौर है, दुनिया तो सिमट के एक गांव की तरह हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैं समझता हूँ कि Pakistan में इस तरह की चीज़ें होनी चाहिए कि हमारे जो सफ़ीर अगर Pakistan का एक इमेज, बेहतर इमेज दुनिया को दिखाना चाहें तो दुनिया उसे झूठ ना समझे, दुनिया उसे सच समझे। लेकिन ये ज़रूर है कि हमारे जो मुख्तलिफ़ मुल्कों में Pakistan के जो सफारती अमला है वो इसके लिए कोशिशें करता रहता है, ख़ास तौर पे अपनी सकाफ़त को मुतारफ़ करवाने के लिए, अपनी सकाफ़त को दुनिया में इंट्रोड्यूस करवाने के लिए बड़ा काम होता है। यहाँ से हमारे मुख्तलिफ़ डेलीगेशन जाते हैं, हमारे सिंगर जाते हैं, यहाँ पे गुलकार जाते हैं, मुशायरे होते हैं बहुत ज़्यादा, हमारे यहाँ से शायर अदीब जाते हैं, सेमिनार्स होते हैं।
हम्म। जी।
तो ये तो सारी चीज़ें जो हैं, ज़ाहिर है कि Pakistan में एक टैलेंट है और उस टैलेंट को दुनिया मानती भी है, दुनिया जानती भी है। लेकिन असल बात तो ये है कि हम ख़ुद अपने टैलेंट की कितनी इज़्ज़त करते हैं, कितनी कदर करते हैं, उसको कितना प्रमोट करते हैं, ये चीज़ें भी हमें देखना चाहिए। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि Pakistan का जो एक सॉफ्ट इमेज है उसके लिए हमारे जो सफारतकार हैं वो ज़रूर कोशिशें करते हैं जो कि उनके फ़राइज़ में शामिल है, वो किसी पे वो नहीं करते, ज़ाहिर है वो और किस मकसद के लिए वहाँ पे बैठे होते। लेकिन इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि Pakistan में एक ऐसा माहौल पैदा हो, एक ऐसा खूबसूरत माहौल कायम हो कि आ, आ, हमारे उन सफारतकारों को Pakistan का सॉफ्ट इमेज दिखाने में आसानी पैदा हो।
ठीक है, I second your opinion. लेकिन सर मुझे ये बताएं, जब ये लोग तैनात होते हैं, जो भी सफ़ीर हैं, तो उस वक्त ये लोग क्यों नहीं सोचते कि Pakistan में अब तक तो बेहतरी वो तो आज तक नहीं है, इस पॉइंट तक नहीं है, तो जब वो लोग तैनात होते हैं किसी भी पोजीशन पे तो वो उस वक्त क्यों नहीं जस्टिफाई करते कि अगर हम इस पोजीशन पे आ रहे हैं और हम इसको नई तरीके बेहतर तरीके से कर सकते हैं, तो why don't they raise their voice against it और try to bring something on screen which could bring change और development for the society at least, जैसे हम कहते हैं कि हमारी इमेज जो है शीशे के सामने पूरी दुनिया में ठीक हो जाए, तब क्यों नहीं उठाते कि लोग आवाज़?
नहीं, मेरा अपना ख्याल मैं नहीं, मेरा मेरा ख्याल ये है कि वो आ, करते हैं, किसी हद तक वो करते हैं।
फिर टाइम वेस्ट करने वाली बात नहीं है।
मेरे कहने का मकसद ये है कि Pakistan में हमारी सकाफ़त में हमारा जो ख़ास तौर पे जो हमारा निज़ाम अदल है, जो ख़ास तौर पे हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है, ख़ास तौर पे हमारे इंतज़ामी नौइयत के मामलात हैं, उनमें इतनी बेहतरी आ जाए कि वो हमारे सफारतकार जब दुनिया को Pakistan का एक रोशन और ख़ूबसूरत चेहरा दिखाने की कोशिश करें तो उसमें उन्हें कामयाबी हो, ना कि दुनिया उनका मजाक उड़ाए कि भाई क्या आप जो Pakistan के बारे में बता रहे हैं, Pakistan में तो हालात उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है।
जी। सिस्टम्स, सारे के सारे सिस्टम्स को चेंज होने की ज़रूरत है। Let's see, अभी तो इलेक्शंस आ रहे हैं, I just hope for the best कि आने वाले इलेक्शन से ये सारे के सारे सिस्टम्स चेंज हो जाए, which I do not see hundred percent ninety percent, लेकिन let's see.
यहाँ पे मसला ये है कि अब हम सियासत पे तो बात नहीं कर रहे, जैसा कि आपने इब्तिदा में भी कहा था।
हम्म
यहाँ पे होता ये है कि imran khan थे, उनका जो बुनियादी एजेंडा था वो सिस्टम की तब्दीली था।
जी।
आप देखिए कि ये क्रिमिनल और करप्ट सिस्टम कितना ताकतवर है, बजाय इसके कि imran khan सिस्टम तब्दील करते, सिस्टम ने imran khan को तब्दील कर दिया और वो बेशुमार मामलात में उस सिस्टम का हिस्सा बन गए। तो ये जो लोग आ रहे हैं अभी, ये कोई नए लोग नहीं हैं, ये कोई नए चेहरे नहीं हैं, ये वही लोग हैं जो बार बार एम एन ए बनते रहे, जो बार बार एम पी ए बनते रहे। तो इनसे हम क्या तवक्को करें कि ये जब दोबारा तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, कोई छठी बार इक़्तिदार में आ रहा है तो ये आके सिस्टम, ये ख़ुद सिस्टम के बेनिफिशरी हैं।
हम्म
सिस्टम इनके मफादात इसी क्रिमिनल और करप्ट सिस्टम से जुड़े हुए हैं। तो ये कैसे चाहेंगे कि ये सिस्टम ठीक हो जाए जिससे हम दुनिया में दूसरी जो दूसरे ममालिक हैं वहाँ पे हम इज़्ज़त और आबरू पा सकें।
I think ये लोग ना बस ऐसी शौक से, जैसे एक फैमिली नहीं गुजर होती तो रास्ते में कोई नई चीज़ नज़र आती है, कोई नया रेस्टोरेंट या कैफ़े, तो सारे बच्चे शोर करते हैं, हम यहाँ पे ज़रा एक बार एक्सपीरियंस तो ले लें। तो I think ये सब भी ऐसी ना गुजरते गुजरते इलेक्शंस खुल गए, सीट्स खाली हैं, चलो यार फिर चार साल के लिए बैठ जाते हैं। I think यहाँ पे सिर्फ ये चल रहा है और कुछ नहीं चल रहा।
देखें, मैं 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 आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं, यकीन करें कि Pakistan की पॉलिटिक्स से आप अगर ये प्रोटोकॉल, ये जो हटो बचो और ये और सैकड़ों की तादाद में ये जो सिक्योरिटी के नाम पर ये लोगों को बेवकूफ़ बनाते, ये Pakistan में ये सियासतदानों को जो नाजायज़ प्रोटोकॉल मिलते हैं ये निकाल दें, और लूट मार जो है कि पॉलिटिक्स में आके M N A M P A बन के या मेंबर पार्लियामेंट बन के हमने जो है वो लूट मार कर, ये दो चीज़ें, एक लूट मार एक प्रोटोकॉल, ये अगर Pakistan की पॉलिटिक्स से आप निकाल दें, आप यकीन करें कि Pakistan की शायद ही कोई होगा जो ये चाहेगा कि जी हम खिदमत की सियासत के लिए Pakistan में आए।
ऑनेस्टली if I सी। जी
ये खिदमत की सियासत के नाम पर आते हैं और फिर उसके बाद जो लूट मार मचाते हैं, इनकी अक्सरियत जो है, और जिस तरह से ये सिक्योरिटी के नाम पर ख़जाने को, कौमी ख़जाने को नुकसान पहुंचाते हैं, ये तो अल्लाह की पनाह। तो मैं ये समझता हूँ कि आ, अभी इनको शर्म आनी चाहिए कि जिस मकाम पर ये लोग साल साल से, पिछले पचहत्तर बरसों से जिस मकाम पर ये Pakistan को ले आए हैं, तो अभी इनको शर्म आनी चाहिए कि Pakistan रहेगा तो इनका ये खाबा प्रोग्राम छोटा मोटा किसी ना किसी तरीके से चलता रहेगा।
हम्म
तो अब Pakistan को मजबूत बनाने के हवाले से, ख़ास तौर पर Pakistan को मुआशी लिहाज से मजबूत बनाने के लिए इनको अपना किरदार अदा करना चाहिए, और ये अगर नहीं करेंगे तो फिर इनके पास भी कुछ नहीं बचेगा।
आपने बिल्कुल ठीक बात की सर कि जो प्रोटोकॉल्स वगैरह ना, आधा काम ना इसी में आ, निकल जाता है, आधा दिन इसी में निकल जाता है, वेस्ट हो जाता है। ये जो प्रोटोकॉल्स वगैरह जो सारे लेते हैं बिला वजह की, it shouldn't be for no good reason.
अभी मुझे ये एक नॉर्वे में ही कोई साहब बता रहे थे, उन्होंने कहा जी कि मेरी गाड़ी ख़राब हो गई, तो मैं एक रोड पे खड़ा था कि मेरी गाड़ी जो है वो ख़राब हो गई, तो मेरे पास एक कार आके रुकी, तो उन्होंने कहा कि आपकी मैं कोई हेल्प कर सकता हूँ? तो कहते हैं कि जी मैं मैंने उन्हें कहा कि जी कर दें, आप मेरी क्या हेल्प कर सकते हैं? तो उन्होंने थोड़ा बहुत देखा, चेक किया, तो उन्होंने कहा कि ये, तो वो कहते हैं कि मेरी गाड़ी स्टार्ट हो गई। तो मैंने कहते हैं जब गौर से देखा तो वो नॉर्वे के इंटीरियर मिनिस्टर थे जिन्होंने अपनी गाड़ी रोकी और वो अकेले थे।
नाइस,
अब देखें इस तरह की ये ये तो ये तो कोई एक मिसाल है ना, इस तरह की कई मिसालें।
this is how it is. बहुत सी हैं।
मैं आपको एक और वाक़या बताता हूँ।
आ, शायद ये भी नॉर्वे का वाक़या है, ओस्लो की मेयर थी, तो वो साइकिल पे जा रही थी अपने ऑफिस।
नाइस।
तो साइकिल पे जा रही थी, रास्ते में एक बिल्ली का बच्चा जो है ना वो उनकी साइकिल के नीचे आके ज़ख्मी हो गया। तो उसके बाद उसको पीछे से आने वाली एक कार ने उसको, तो वो वो बच्चा जो है वो मर गया। वो इतनी रोड पे खड़ी होके मतलब उस बच्चे के लिए बेचैन हुई, वो उसको उठाया भी उन्होंने सारा, मगर ज़ाहिर है कि वो, तो उन्होंने रिज़ाइन कर दिया कि मेरी वजह से एक जान चली गई है, अब मैं मेंटली इस काबिल नहीं रही कि मैं अपने काम पर तवज्जो दे सकूं, मैं अपसेट हो गई हूँ, मैं डिप्रेस हो गई हूँ, मैं अपना काम अब नहीं कर सकती, लिहाजा मैं अपने जो ओहदा है उस पे उससे मैं रिज़ाइन करती हूँ। उनके नज़दीक आप यकीन करें कि वो ऐसे लोग हैं, उनके नज़दीक जान की कदर है। वो ये नहीं कि इंसानी जान हो या हैवानी जान हो, वो जान को देखते हैं, जान है ना, वो इंसानी जान और हैवानी जान को बस जान समझते हैं।
ग्रेट पीपल। हम्म। जान तो जान है ना। हाँ जी।
तो वो इतनी, तो इस तरह की आ, कई मिसालें जो हैं वो हमें वहाँ जाके मिलती हैं। तो हम ये सोचते हैं कि बहैसियत मुसलमान जो हमारा दीन हमें बताता है रहम दिली का और सिला रहमी का, तो मैं ये कहता हूँ कि ये चीज़ें तो हम में ज़्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन हम इतने ज़ालिम हैं कि आप देख लें यहाँ कि किस किस तरह की, आप रोज़ अखबार उठा के देख लें, सोशल मीडिया देख लें, कैसे कैसे यहाँ पे जुल्म होते हैं, कैसी कैसी जुल्म की दास्तानें होती हैं।
बीइंग वेरी मॉडेस्ट, यस। हम में होनी चाहिए, लेकिन हम दूसरों को देख रहे हैं।
आप अपने थाने देख लें, आप अपनी कचहरियों में देख लें, कितने कितने जुल्म। आज आज यहाँ Pakistan में कोई नेक नियत हुक्मरान ये सर्वे करवाए अगर कि Pakistan की जेलों में कितने लोग जो हैं वो नाजायज़ बंद हैं, जिन्होंने कोई जुर्म नहीं किया, ठीक है, वो बंद है, तो पता चल जाएगा आपको कि Pakistan में कितना, ये जो आज हम पे एक अजाबी सी कैफियत से हम दो चार हैं कि कभी बारिशें हमसे रूठ जाती हैं, कभी मौसम हमारे ख़राब हो जाते हैं, कभी और सारी चीज़ें, तो ये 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 सिर्फ इसलिए है कि इस सोसाइटी में जुल्म है, नाइंसाफ़ी है, जुल्म है।
हम्म। नाइंसाफ़ी बहुत हो रही है।
तो ये आ, वो फरमाया गया ना कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। तो वहाँ आप जब जाते हैं तो एक चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा, जिससे आपको इत्मीनान होता है कि उन मुआशरों में जुल्म नहीं है, वहाँ पे कोई किसी के काम में मदाखलत नहीं करता, किसी को गरज नहीं होती कि इसके बच्चे कितने हैं, इसने सुर्खी पाउडर कौन से कलर का लगाया हुआ है, इस खातून ने ड्रेसिंग कौन सी की हुई है, इसका बैंक बैलेंस कितना है, इसकी प्रॉपर्टी कितनी है।
No one cares about it.
कोई आपके काम में मदाखलत नहीं करता। इवन ये भी लोगों को नहीं पता होता कि हमारे साथ वाले घर में जो रहते हैं ये क्या करते हैं, ये कोई बिजनेस करते हैं, ये कोई जॉब करते हैं। इतने केयरिंग और इतने लविंग। हम पिछले साल जब कनाडा गए तो वहाँ पे आ, मेरे ब्रदर इन लॉ हैं, लंदन ओंटारियो में रहते हैं, शाहिद अजीज़ मलिक। तो उन्होंने हमें लेके जाना था उधर वैनकूवर वाली साइड पे और कैलगरी वाली साइड पे। तो हमने एक हफ़्ते के लिए जाना था। तो उनके साथ एक रिटायर्ड प्रोफेसर रहते हैं और उनकी एज कोई होगी एटी के करीब और उनकी बेगम साहिबा।
जी।
तो घर बेल हुई तो वो आए और अंदर आके बैठे, तो हम भी उनके साथ बैठे। तो वो किस लिए आए थे, आप ये सुन के हैरान होंगी कि वो किस लिए आए थे। साथ घर है उनका, वो इसलिए आए थे, उन्होंने कहा कि हमें पता चला है कि आप एक हफ्ते के लिए घर से बाहर जा रहे हैं, तो एक हफ्ते में आपका जो लॉन है, फ्रंट लॉन और बैक लॉन, इसकी घास जो है वो बढ़ जाएगी और फ्रंट लॉन जो है आपका, इसकी घास अगर बढ़ गई तो हो सकता है कि आपको कोई फ़ाइन ना हो जाए। ये जो सिटी काउंसिल वाले हैं, जो गवर्नमेंट है, ये कोई आपको फ़ाइन ना कर जाए कि जी वो एक घास एक ख़ास हद तक बढ़ जाए तो वो आके।
हाँ जी, कुछ हाँ जी।
तो उन्होंने कहा जी कि अगर आप हमें इजाज़त दे जाएं तो क्या हम आपके ये दोनों लॉन जो हैं ये इनकी सफाई करते रहें बाद में। यानी आप अंदाज़ा करें कि वो कितने ग्रेट लोग हैं कि वो वो सिर्फ इसलिए आए कि जी आप हमें आप हमें इजाज़त दे दें कि आपकी गैर मौजूदगी में हम आपके लॉन साफ़ करते रहें, इसकी घास काटते रहें और इसमें जो छोटे मोटे पत्ते शत्ते गिरे हों उनकी आप सफाई करें।
So so kind of them, yes, so kind of them. I am telling, यहाँ पे हमें नहीं मिलेंगे ऐसे लोग।
ये लोग हैं।
आप सोचें यहाँ पे हमारी गैर मौजूदगी में लोग डाके डाल जाते हैं, क्राइम्स हो जाते हैं, अल्लाह रहम करे। मतलब you see the difference, you see, you telling it yourself.
Programme कर रहे हैं सियाहत पे।
Ji,
मुझे ये बात कहने दें कि दुनिया में कई आ, मुल्कों में कई ऐसे लोगों से मैं मिला और मैं देखा और उनके वाक़यात, उनकी अज़मत के मैंने सुने और मैंने ये सोचा कि अगर ये लोग कलमा पढ़ लें तो यकीन करें कि ये तो कोई आ, आ, हम इन्हें वलियों का और आ, हम इन्हें आ, वो दर्जा दें जो हम अपने वलियों को और हम अपने पैगंबरों को दर्जा देते हैं कि वो कितने अजीम लोग थे।
perfect, they are perfect, yes yes,
ऐसे ऐसे वाक़यात हम वहाँ पे लोगों की अज़मत के जो है वो Pakistan में भी अच्छे लोग हैं, ये नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये जो Pakistan में थोड़ा बहुत निज़ाम चल रहा है, थोड़ा बहुत जो अल्लाह हम पर रहम करी जा रहा है करी जा रहा है, ये उन्हीं अच्छे लोगों की वजह से है। आ, ये नहीं है कि सारे लोग बुरे हैं, लेकिन आ, हमें ये देखना चाहिए या दुनिया ये देखती है कि ओवरऑल हमारी सोसाइटी का इमेज जो है वो क्या है।
कुछ परसेंटेज हम और ठीक हो जाए तो शायद हम बेहतरीन कौमों में से एक कौम कहलाएं।
ऐसे ही ऐसे ही।
प्रोटोकॉल्स की आप बात करते तो I want to add a small event in addition to it कि recently there was a Future Fest. So there was a governor of Punjab, Mr. Baligh Rahman, who was there at the Future Fest. So he was not taking protocols now, which I overheard and everybody heard about it, कि वो protocols नहीं लेते. लेकिन he was taking protocols there and he was very in a big attitude. And he was even adamant in uh, giving answers to our questions as well. And in the end, नाराज़ होके गए हैं, सुनने में आया है कि उनको प्रोटोकॉल्स नहीं मिली फ्यूचर फेस्ट से। तो ये तो हाल है।
देखें, Pakistan में अगर सही मानों में कोई दरवेश हुक्मरान था तो उनका नाम था मलिक मेराज खालिद।
हम्म
ये Pakistan के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर है, ये Pakistan के वज़ीर कानून रहे, ये पंजाब के वज़ीर आला रहे और आज भी Lahore के इलाके बीडन रोड लक्ष्मी मेंशन में इनका अढ़ाई मरले का घर है। ये जब Pakistan के वज़ीर आज़म थे मलिक मेराज खालिद, तब भी ये उसी अढ़ाई मरले के घर में रहे। आज भी इनकी फैमिली वहीं पे रहती है। और मैं यहाँ पे एक बड़ा ही दिलचस्प वाक़या आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो मैं अपने कॉलम में भी कई बार लिख चुका हूँ कि एक बार मैं और हमारे एक मरहूम बड़े सीनियर ब्यूरोक्रेट और वो राइटर भी थे डॉक्टर सफदर महमूद, वो और एक हमारे गुलकार मरहूम अनायत हुसैन भट्टी साहब, हम तीनों उनसे मिलने के लिए गए। जब वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर थे तो किसी काम के सिलसिले में उनसे मिलने के लिए गए तो बहुत ज़्यादा रश था उनके पास। तो उन्होंने मुझसे कहा, मेरे साथ उनकी बड़ी मोहब्बत थी, तो मुझे कहा कि तुम अपनी गाड़ी जो है वो बैक साइड पे ले आओ तो हम सर्किट हाउस चलते हैं और वहाँ पे चल के आराम से बैठ के तन्हाई में जो बात करनी है वो कर लेते हैं। तो मैं गाड़ी लेके गया, वो आके मेरे साथ गाड़ी में बैठ गए, पीछे अनायत हुसैन भट्टी साहब थे और डॉक्टर सफदर महमूद साहब थे। जब हमारी गाड़ी माल रोड पे आई तो वहाँ चारों एतराफ़ की ट्रैफिक ब्लॉक थी, रोकी हुई थी ट्रैफिक पुलिस ने।
हम्म
तो उन्होंने एक शीशा नीचे किया गाड़ी का और एक ट्रैफिक कांस्टेबल को अपने पास इशारे से बुलाया और उनसे पूछा कि भाई ये ट्रैफिक जो है ये क्यों रोकी हुई है आपने चारों एतराफ़ की? तो उसने कहा जी कि गवर्नर ख्वाजा तारिक रहीम जो हैं उनकी सवारी गुजरनी है तो उसके लिए उनके प्रोटोकॉल के लिए ट्रैफिक रोकी गई है चारों तरफ से। तो उन्होंने मलिक मिराज खालिद साहब ने अपनी जेब से वो एक छोटा सा फ़ोन होता था, उसको उस ज़माने में तैतीस दस कहते थे, वो उन्होंने वो फ़ोन निकाला और करीब करके उसको वो नंबर मिला के तो कहते हैं कि
जी।
मेरी गवर्नर साहब नाल गल हो सकती है? तो वो बात की उनसे, तो कहते हैं कि गवर्नर साहब मैंने आपको सिर्फ ये बताने के लिए फ़ोन किया है कि गवर्नर के यानी आपके प्रोटोकॉल के लिए माल रोड पे चारों अतराफ़ की जो ट्रैफिक रोकी हुई है उसमें वज़ीर आज़म की गाड़ी भी फंसी हुई है। वो चूँकि प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा मैंने आपको ये बताना है कि गवर्नर के प्रोटोकॉल के लिए जो ट्रैफिक रोकी गई है उसमें प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी जो है वो भी फंसी हुई है।
हम्म ये हाल है। <laughs> Look at these people, oh God.
वो ये तो वो बिल्कुल इस चीज़ को जो है पसंद नहीं करते थे। दूसरा मैंने अभी देखा है, मैंने खुद कल भी मैं शादमान में मैंने देखा कि वहाँ पे गुज़रे, मैंने ये देखा है कि ये जो केयर टेकर हमारे मौजूदा मोहसिन नकवी हैं चीफ मिनिस्टर, ये भी जब से ये चीफ मिनिस्टर बने हैं इन्होंने भी बिल्कुल ए, एक गाड़ी सिर्फ इनके साथ चलती है और इनकी अपनी गाड़ी होती है, ये भी प्रोटोकॉल नहीं लेते।
हम्म
तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसे लोगों को जो है वो अप्रिशिएट करना चाहिए, उनके इस अमल को अप्रिशिएट करना चाहिए।
अच्छी बात है, अप्रिशिएट, it's impressive. हाँ,
और ये हमारे यहाँ तो इससे बिल्कुल लोगों के जो हमारे सियासी लोग हैं, और सिर्फ सियासी लोग नहीं हैं, जो हमारे पुलिस ऑफिसर हैं, हमारे जो सिविल अफसरान हैं, दूसरे जो हैं, आप यकीन करें क्या आपको बताएं कि इनके लिए भी सड़कें बंद होती हैं और घंटों घंटों जो है एम्बुलेंसेज भी फंसे होते हैं।
नहीं गलत है, नहीं होना चाहिए। देखिए जो चीज़ नहीं है हम उसके बारे में भी बात करते हैं, जो चीज़ है हम उसके बारे में भी बात करते हैं, we are neutral. तो जो चीज़ हमें पसंद आती है वो फिर दुनिया याद रखती है, जो चीज़ नहीं पसंद आती उसके लिए हम कोशिश करते हैं कि यार ये बेहतर हो जाए और ये दोबारा रिपीट ना हो।
बिल्कुल ऐसी। देखिए आज मलिक मिराज खालिद साहब की डेथ हुए हुए, उनकी वफ़ात को मेरा ख्याल है कम अज़ कम कोई अठारह बीस बरस तो गुजर गए होंगे।
हम्म
आ, ये आज हम उनको याद कर रहे हैं, ठीक है।
याद कर रहे हैं,
यही यही किसी इंसान की जो है वो एक वो चीज़ चीज़ है कि उसकी उन उनके उनके अच्छे अमाल को लोग जो हैं उनके जाने के कई सालों के बाद भी याद करें।
बात याद रहती, अच्छी एक क्वालिटी याद रहती है। जी जी देखिए आपने ये बात याद रहेगी, बिल्कुल।
हम मोहसिन नकवी अगर कल चीफ मिनिस्टर नहीं रहेंगे तो हम उनको उनकी इस बात को हम याद करेंगे, उनके इस अमल को कि उन्होंने भी जो है वो जो गैर ज़रूरी प्रोटोकॉल हटो बच्चों ये वो हम मुख्तलिफ़ सोशल मीडियाज़ में देखते हैं कि जब वो मुख्तलिफ़ इदारों में जाते हैं, मुख्तलिफ़ थानों में जाते हैं विज़िट के लिए, तो आप देखिए कि उनके साथ कोई प्रोटोकॉल नहीं होता, कोई उनके साथ वो पुलिस वाले जो हैं वो नहीं होते।
एक्स्ट्रा, हाँ जी, इरेलीवेंट प्रोटोकॉल्स, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं, अभी आप रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया गए, तो ऑस्ट्रेलिया से पहले आपने यूरोपियन कंट्रीज़ भी विज़िट की हैं सारे के सारे, तो उनका अपना अच्छा एक्सपीरियंस बताएं कि वहाँ पे जब आप जाते हैं तो एज अ पाकिस्तानी वो आपको कैसे ट्रीट करते हैं? किसी आप स्ट्रेंजर को मिलते हैं या किसी फॉरेन फॉरेनर को मिलते हैं तो वो जब आप बताएं कि हाँ मैं पाकिस्तानी हूँ तो वो क्या कहते हैं आपको, आगे से क्या रिस्पॉन्स देते हैं?
हाँ, देखें मुझे मुझे तो बड़ा फ़ख्र है अपने पाकिस्तानी होने पे। मैंने तो 2016 में कैनबरा में ऑस्ट्रेलिया में जब मैं गया तो मैंने वहाँ पे जो ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट थी वहाँ पर अपने ड्रेस में शलवार कमीज़ में वहाँ के जो मेंबर पार्लियामेंट थे, उनसे ख़िताब भी किया था, उनसे मुलाकातें भी हुई थी मेरी।
हम्म नाइस,
तो मुझे तो अपने आ, कल्चर पे और ये जो मैंने शलवार कमीज़ और उसके ऊपर वेस्टकोट अपना कौमी लिबास मैंने जो पहना होता है, तो ये आ, मुझे तो लोग वहाँ पे अप्रिशिएट करते हैं और वो पसंद करते हैं। इसी तरह मैं ये समझता हूँ कि हमें अपना लिबास, अपनी तहज़ीब, अपना कल्चर और अपनी ज़ुबान पर सिर्फ Pakistan में नहीं बाहर भी हमें कोई शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए। हमें इस पे फ़ख्र होना चाहिए कि हमारा Pakistan एक मुल्क है, एक Pakistan एक एटमी कुव्वत है और Pakistan का दुनिया में कभी एक बहुत बड़ा एक इज़्ज़तमंदाना मकाम होता था, जिस जिसे हमारे ये पिछले कई बरसों से जो हुक्मरान आए इन इनकी वजह से, इन हुक्मरानों की वजह से हमारी नेक नामी में दुनिया में कमी हुई। अदरवाइज़ तो Pakistan का एक, Pakistan के इदारों का एक तकद्दुस होता था।
जी।
पीआईए, आप कितना बड़ा इदारा था पीआईए, उसका क्या तकद्दुस होता था, आ, हमारी एयरलाइंस का तकद्दुस होता था और हमारी अदलिया में बड़े बड़े लोग रहे, हमारे फ़ौज में भी, अफ़वाज Pakistan में भी बड़े बड़े अच्छे लोग जो हैं वो रहे।
हम्म। जी।
ये तो पिछले चंद बरसों से कोई ऐसे हालात पैदा हो गए। तो लोग जो हैं वो तो एक ज़ाती हैसियत में भी आपका ज़ाती ताल्लुक़ भी होता है उस वजह से भी, लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि मुझे बहैसियत पाकिस्तानी जो है वो किसी ने कम तर समझा हो या मेरे साथ किसी भी जगह पर ऐसा सलूक किया हो कि जिससे मुझे अपने पाकिस्तानी होने पर शर्मिंदगी हुई हो। मैं उनचास मुल्कों में अब तक जा चुका हूँ, कहीं भी मेरे साथ ऐसा वाक़या नहीं हुआ कि जिससे मुझे लगा हो कि मुझे कमतर समझा जा रहा है। और गो के अपने अंदर मुझे ये एहसास रहता है कि हमें अपने मामलात को बेहतर करना चाहिए, हमें अपने रवैयों को बेहतर करना चाहिए, लेकिन कभी ऐसे नहीं हुआ कि मुझे किसी जगह पे कमतर समझा गया हो। और मुझे लोगों ने हमेशा बड़ी इज़्ज़त दी है दुनिया में। अभी मैं ऑस्ट्रेलिया में भी गया तो डेढ़ महीने में एक सौ चौदह तकरीबात वहाँ पे जो पाकिस्तानी थे उन्होंने मेरे लिए की, जिनमें वहाँ कई शहरों के मेयर जो है वो भी आए हुए थे। उनसे एक ताल्लुक़ बना और उनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। हमने भी जो Pakistan की पॉजिटिव चीज़ें हैं और वो कई हैं, Pakistan का जो एक आ, पाकिस्तानियों में जो मुस्बत रवैये हैं, आ, हमारे कुछ इदारे ठीक काम कर रहे हैं, हमने भी उनके बारे में उन्हें बताया। तो मुझे तो हमेशा दुनिया में लोगों ने इज़्ज़त ही दी है।
चलिए, good good to know that. Sir मुझे ये बताएं कि पाकिस्तानी ओवरसीज़ जो है मुल्क की सियासी और माशी जो हालत है उसके बारे में क्या कहते हैं, क्या उनका रवैया होता है, तज़किरा होता है?
मैं आपको सच बताऊं तो Pakistan जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं हमारे, वो Pakistan में जो सियासी निज़ाम को बार बार गैर मुस्तहकम किया जाता है उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ है। और वो ये समझते हैं कि हमारे मुआशी निज़ाम में अगर कोई इस्तेहकाम नहीं आ रहा तो उसकी वजह ये है कि Pakistan में जो जमहूरियत है, जैसी भी है, कमज़ोर है, उसको भी चलने नहीं दिया जा रहा। अभी ये जो आ, हुआ कि imran khan की गवर्नमेंट को ख़त्म किया गया, तो इसको ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बहुत माइंड किया और उनका ये उन्हें बहुत गुस्सा था।
हम्म।
वो ये समझते थे कि ये जो imran khan के पास, वो ये बात मानने के लिए तैयार नहीं कि उसने पौने चार सालों में कुछ नहीं किया। वो ये कहते हैं कि अगर उसको मज़ीद सवा साल मिल जाता तो वो बहुत कुछ करता। अच्छा, ये तो उन्हें इस बात का गुस्सा है। मैं बहुत सारे मुल्कों में गया हूँ imran khan की गवर्नमेंट ख़त्म होने के बाद। एक तो इस बात का गुस्सा है कि जी imran khan की गवर्नमेंट क्यों ख़त्म की, उससे भी ज़्यादा उनके गुस्से में शिद्दत इस वजह से है कि imran khan की गवर्नमेंट को ख़त्म करके आ, आ, उन लोगों को लाया गया जिन्होंने Pakistan को मुआशी लिहाज से और दीगर हवालों से तबाह करने में पहले भी कोई कसर नहीं छोड़ी। तो इस बात पर वो बहुत ज़्यादा वो नाराज़ हैं कि अगर वो कहते हैं कि आपने imran khan की गवर्नमेंट को ख़त्म करना था, चाहे उसके लिए इन्होंने एक दिखावे के लिए लीगल तरीका अख्तार अख्तियार किया, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो उसको लेके आए, लेकिन वहाँ लोग ये मानने के लिए तैयार नहीं।
हम्म। हम्म।
मैं आपको एक बात बताऊँ सच्चे दिल से कि शायद हम Pakistan में रहने वाले Pakistan के साथ इतनी मोहब्बत नहीं करते जितनी मोहब्बत हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी Pakistan के साथ करते हैं। Pakistan में अगर ये करप्शन और ये जो इज़्ज़त नफ्स है लोगों की बार बार मजरूह होती है, सेल्फ़ रिस्पेक्ट को जो है जिस तरह से वो किया जाता है, और ये सिक्योरिटी, ये तीन चार मामलात अगर Pakistan में ठीक हो जाए, Pakistan में ये जो खाबे प्रोग्राम है इनमें कमी आ जाए, करप्शन ख़त्म हो जाए, स्टेबिलिटी आ जाए, इदारे अपनी समत दुरुस्त कर लें, यकीन करें मैं ये समझता हूँ कम अज़ कम फोर्टी परसेंट जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो वेल सेटल्ड है बाहर, वो अपना सारा कुछ बेच बाच के पैसा लेके वो Pakistan आ जाएं।
जी। हम्म।
Pakistan के साथ इतनी मोहब्बत वो करते हैं, वो वो तैयार बैठे हुए हैं और वो Pakistan के लिए उनके दिलों में एक तड़प है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, वो तो तैयार बैठे हैं, वो तैयार बैठे हुए कहते हैं कुछ हमें मिले तो सही, हम वापस आए।
मैं अब जब ऑस्ट्रेलिया गया तो मैंने बड़ी कोशिश की कि वहाँ पे लोग मेरे से Pakistan की पॉलिटिक्स के बारे में सवाल ना करें, वहाँ मुझसे Pakistan के हालात के बारे में ना पूछा जाए।
Right.
मैं कितना झूठ बोलूँगा, मैं उनको कितना बताऊँगा कि Pakistan के नहीं हालात ठीक हैं, या मैं उनको कितनी तसल्ली दूँगा। ये जब अब हम उन्हें तसल्ली देते हैं कि नहीं नहीं Pakistan के हालात ठीक हो जाएंगे, आप फ़िक्र ना करें, हम जब उन्हें उम्मीद दिलाते हैं तो वो हमारी तरफ देख के हंसते हैं। वो कहते हैं कि पचहत्तर बरसों में तो हालात ठीक नहीं हुए ना, अब नए जो लोग हैं उनको आप आगे आने का मौका देते हैं।
Hmm.
वही पुराने लोग हैं, पुरानी सियासी जमातें हैं, चार ख़ानदान हैं, पांच ख़ानदान हैं, वही बार बार इस मुल्क की सियासत और हुकूमत पर मुसल्लत होते हैं। तो वो कहते हैं कि क्यों आप हमें उम्मीद दिलाते हैं कि Pakistan का सिस्टम, Pakistan का निज़ाम जो है वो ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर Pakistan का निज़ाम, Pakistan का सिस्टम ठीक हो जाए तो आप यकीन करें कि Pakistan में इतनी सरमायाकारी आए कि Pakistan जो है वो कर्ज़ लेने की बजाय कर्ज़ देने वाले मुल्कों में इसका शुमार हो, जो कि माजी दूर में होता भी था कि Pakistan दूसरे मुल्कों की मदद किया करता था। आज हम खुद जिस हालत में हैं वो आपके सामने है। तो मैं ये समझता हूँ कि जो आने वाले हुक्मरान हैं, जो अभी इलेक्शन के बाद आएंगे, गो कि वो पुराने चेहरे हैं, लेकिन अब उनको थोड़ी सी हया करनी चाहिए, अब उनको थोड़ा सा Pakistan पे तरस खाना चाहिए।
Hmm.
अब तो Pakistan जो है वो ख़ुद बेचारा आईसीयू में पड़ा हुआ उनके आगे हाथ जोड़ा है कि हमारे पे कुछ रहम करो, हमारी बोटियाँ जितनी आपने नोचनी थी नोच ली, जितना आपने हमारा लहू पीना था पी लिया, अब हमारे हाल पे कुछ रहम करें। आप यकीन करें बाहर लोग इतने खुशहाल हैं, इतनी कारोबार में भी और जो वहाँ पे जॉब्स करते हैं बहुत खुशहाली की ज़िंदगी जो है वो गुजारते हैं। आ, कोई उनके आ, उनकी ज़िंदगियों में महरूमी नहीं, सिवाय इस एक महरूमी के कि हमारा मुल्क ठीक हो जाए।
Hmm. You're so true about it. Sir मुझे ये बताएं, जब हम बात करते हैं पाकिस्तानी ओवरसीज़ की अगेन, तो वो Pakistan की तरक्की और खुशहाली के लिए माजी में क्या किरदार अदा कर चुके हैं और मुस्तकबिल में क्या किरदार अदा कर सकते हैं और कर रहे हैं, या कोई स्ट्रेटजी या कोई एजेंडा?
देखिए जो ये जो रेमिटेंस आती रही, ये जो गैर मुल्की सरमायाकारी होती रही Pakistan में, Pakistan में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनका बहुत बड़ा किरदार है।
हम्म।
उन्होंने Pakistan में बहुत सरमायाकारी की, Pakistan में उन्होंने बाहर से आके, लेकिन अब वो मायूस हैं। अब कुछ अरसे से जो यहाँ पे हालात पैदा हुए, ख़ास तौर पे जो हमारा निज़ाम अदल है उसकी वजह से वो ये समझते हैं कि, और ये बात किसी हद तक दुरुस्त भी है, बल्कि सौ फ़ीसद दुरुस्त है, किसी मुल्क का आप एक निज़ाम ठीक कर दें, बाकी सारे निज़ाम ख़ुद ब खुद ठीक हो जाएंगे।
जी।
किसी भी मुल्क का, किसी भी मुआशरे का आप सिर्फ एक निज़ाम अदल ठीक कर दें, बाकी सारे निज़ाम ठीक करने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, बाकी सारे निज़ाम ख़ुद ब खुद ठीक हो जाएंगे।
हम्म।
हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे बाकी सारे निज़ाम हमारे निज़ाम अदल से जुड़े हुए हैं, चूँकि जो बुनियादी एक निज़ाम अदल है उसमें ख़राबियाँ हैं, तो बाकी जो हमारे सिस्टम है हम कैसे चाहेंगे कि वो। तो मैं समझता हूँ कि Pakistan में ओवरसीज़ पाकिस्तानी अरबों डॉलर्स की, खरबों डॉलर्स की सरमायाकारी करने के लिए ज़हनी तौर पे अब भी तैयार है। उन्हें माहौल ऐसा दे दें आप, उनकी जो इज़्ज़त है वो होनी चाहिए। यहाँ पे आप देखिए कि जब हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं जो Pakistan में जिन्होंने अरबों रुपए की सरमायाकारी की, वो जब एयरपोर्ट पे आते हैं तो एयरपोर्ट का अमला, Pakistan में जो एयरपोर्ट का अमला है जो उनके साथ सलूक करता है, उनका तो जी चाहता है कि वो फ़ौरन जहाज़ में बैठे और वापस चले जाएं। वहाँ पे शुरू हो जाता है कि जी जो एक हमारा एक करप्शन का एक निज़ाम है, फिर बदतमीज़ी उनके साथ। तो मैंने जब ख़ान साहब हुक्मरान बने और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ तो उनकी वैसे ही बड़ी मोहब्बत है, और शहबाज शरीफ साहब से भी मैंने कहा था कि ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, हर एयरपोर्ट पर इनका अलग से एक काउंटर होना चाहिए, इनको हम पूरी रिस्पेक्ट दें, पूरी इज्जत दें, इनके लिए अलग से बहुत ही पढ़ा लिखा, बहुत ही आला अखलाकी रवायात का हामिल अमला तैनात हो, जो इनके साथ बातचीत करे, जो इनको डील करे, वो करें, ताकि इनको भी एहसास हो कि अगर हम Pakistan में सरमायाकारी करते हैं, बाहर से सरमाया ला के हम Pakistan में लगाते हैं, तो यहाँ पे हमें इज़्ज़त मिलती है, यहाँ पे हमें रिस्पेक्ट मिलती है।
हम्म। इनको डील कर सके। हम्म।
होता है इसके बिल्कुल बरक्स है कि जब वो यहाँ पे हमारे एयरपोर्ट्स में आते हैं तो वो जो वहाँ पे आके निज़ाम देखते हैं, जो वहाँ पे वो गंदगी देखते हैं और जो हमारे एयरपोर्ट्स पे जो अमला बैठा होता है उनका जो वो रवैया देखते हैं, तो वो बददिल होते हैं। और फिर ये सारी चीज़ें हैं जो उन्हें इस बात से रोक देती हैं कि आप Pakistan से दूर ही रहें तो बेहतर है।
You're right. अच्छा, ये बताएं कि जब मैं बात करती हूँ अगेन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की, तो उन्हें Pakistan के हुक्मरानों से क्या नाराज़गी है?
वही नाराज़गी है जो हम जैसे मुहिब्बे वतनों को Pakistan के हुक्मरानों से है कि वो नेक नीयत नहीं है। देखिए, आप जब दुनिया में मुख्तलिफ़ मुआशरों को स्टडी करते हैं और मुख्तलिफ़ मुल्कों की आप तारीख़ खंगालते हैं, उनका जब आप माज़ी देखते हैं, तो कई मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने गुर्बत से निपटा और तरक्की की और आज वो अपनी तरक्की के अरूज पे हैं।
हम्म।
तो गुर्बत से निपटा जा सकता है, नीयत की गुर्बत से नहीं निपटा जा सकता। हम नीयत के गरीब हैं, हम कुछ करना नहीं चाहते, हम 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 वो जिस तरह, और हमारा सबसे जो बड़ा अलमिया है, हम दूसरों को ठीक करना चाहते हैं और हमारा ये तकिया कलाम है, तू ठीक हो जा, यानी तुम ठीक हो जाओ, मैंने नहीं होना, और तुम भी सिर्फ मेरे लिए ठीक हो जाओ, बाकियों के लिए चाहे तुम ख़राब ही रहो, मगर सिर्फ मेरे लिए ठीक हो जाओ।
हम्म। खुद नहीं। कह रहे कोई ये नहीं कहता यार मुझे ठीक होने की ज़रूरत है, अपनी गलती नहीं कोई मानता ना यहाँ पे, ईगो।
देखिए ना, लोग कहते हैं कि यार ये Pakistan किस तरह ठीक होगा, तो मैं उनसे कहता हूँ कि आपके पास Pakistan को ठीक करने का ठेका नहीं है, ना ही आप Pakistan को ठीक कर सकते हैं।
जी, अपने आप को ठीक करें। हम्म।
आप अगर कुछ कर सकते हैं तो ये कर सकते हैं कि अपने आप को ठीक कर लें और जो आप में ख़राबियाँ हैं, जो बुराइयाँ, उनको मिनिमाइज़ करते जाएं, आहिस्ता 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 आहिस्ता। आप झूठ ज़्यादा बोलते हैं तो कोशिश करें कम बोलें, और ख़राबियाँ आप ज़्यादा करते हैं तो उसको मिनिमाइज़ कर लें, बड़ी ख़राबी को किसी छोटी ख़राबी से आप बदल लें, तो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होना शुरू हो जाएंगी।
बिल्कुल ठीक है सर आपने। हम्म।
हमारा मसला ये है, हम कुछ करने नहीं चाहते।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है आपने कि चलें हम मुसलमान तो हैं ही, लेकिन उसको और एक बेहतरीन मुसलमान बनने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें हम बाहर से अडॉप्ट कर लें जो कि वो कर रहे हैं, बीइंग नॉन मुस्लिम्स, अच्छे झूठ ना बोलना एक्सेट्रा।
देखिए Pakistan में, मैं आपको एक नई बात बता रहा हूँ, ये Pakistan में जो आ, Pakistan में जो हमें इतनी गुर्बत नज़र आती है ना,
हम्म।
और बाहर दुनिया हमें इतनी खुशहाल नज़र आती है, उसकी एक वजह यह है कि बाहर अगर एक घर के सोलह लोग हैं या दस लोग हैं या आठ लोग हैं ना, वो सारे काम करते हैं। हमारे एक बंदा कमाने वाला है घर में और बीस खाने वाले हैं, इस वजह से गुर्बत है। बाकियों को काम करने की आदत नहीं है। मैं अभी मेरे भाई हैं हाफिज़ मोहम्मद अहमद इधर कैलगरी में, कनाडा में, तो मैं पिछले साल जब मैं उनके पास गया तो वो चूँकि मियाँ बीवी जॉब करते हैं, बेगम उनकी डॉक्टर मुसर्रत हमारी बहन भाभी वो भी जॉब करती है, और अहमद की एक लॉ फर्म है, काम करते हैं वहाँ पे, तो वो इतना टाइम नहीं होता उनके पास कि वो ख़ुद कुकिंग कर सकें, खाना बना सकें।
राइट। हम्म। जी।
तो वो खाने के लिए ना ऑर्डर कर देते हैं। एक खातून है, वो उनसे वो उनको मैसेज कर देते हैं कि आज हम हमारे लिए ये खाना तैयार कर दें, ख़ातून खाना तैयार कर देती हैं। तो मैं एक बार उनके साथ उस ख़ातून के घर गया और मैंने जब उस ख़ातून के घर गया और मैंने उनका इतना बड़ा घर देखा और उन्होंने अंदर बैठाया कि जी अभी एक जो आपकी डिश है उसमें थोड़ी देर है, तो मैंने वहाँ पे जो उनके घर में चीज़ें देखी और जिस तरह से सेटअप देखा, मैं मैंने कहा यार, अहमद से मैंने कहा मैंने कहा इस खातून को क्या ज़रूरत है? आप बता रहे हैं कि इसके बच्चे भी काम करते हैं और ये बहुत इनका बिज़नेस है बहुत बड़ा, तो ये इनको क्या ज़रूरत है कि ये खुद ये काम कर रही हैं कि खाने बना बना के। वो कहते हैं कि वो इसके बगैर रह ही नहीं सकती।
She loves to work.
वो हाँ, वो इसके बगैर रह ही नहीं सकती। वो अगर इनको फ़ारग आप बैठा दें और इनके बच्चे इनको कहें कि जी अम्मा आप ये काम ना करें जो कि आप कर रही हैं और आप फ़ारग बैठ जाएं, तो ये तो बेचारी बीमार हो जाएंगी फ़ारग बैठ के।
उलझन होगी। हम्म।
तो वहाँ पे लोग काम करते हैं, वहाँ को वहाँ लोगों में काम करने का जज्बा है, फ़ारग नहीं बैठते। हम लोग तो हमारा सबसे बड़ा काम ये है कि हम फ़ारग बैठे हुए हैं।
Pakistan को और पाकिस्तानियों को दुनिया भर के ममालिक किस नज़र से देखते हैं?
देखिए, Pakistan जब एक एटमी कुव्वत बना, एटॉमिक पावर बना Pakistan, तो दुनिया में हमारी कितनी रिस्पेक्ट हुई, कितना Pakistan पहला एक एटमी मुल्क था। मैं ये समझता हूँ कायदे आज़म ने जो आ, मुल्क बनाया, अगर इस मुल्क को कायदे आज़म के जज्बों और कायदे आज़म के असूलों के मुताबिक चलाया जाता तो आज पूरी दुनिया हमें इज़्ज़त और कदर की निगाह से देख रही होती। मैं मेरे लिए इस सवाल का जवाब देना ज़रा मुश्किल है कि दुनिया आज हमें किस नज़र से देखती है, लेकिन मैं ये ज़रूर ख्वाहिश करूँगा आपके सामने और ये दुआ भी करूँगा कि या अल्लाह, अल्लाह से कि अल्लाह Pakistan को भी इतना मोतबर कर दे, Pakistan को भी इतना इज़्ज़त आबरू वाला कर दे कि दुनिया हमें भी इज़्ज़त और आबरू की नज़र से देखे।
आमीन, इंशाअल्लाह। सर मुझे ये बताएं कि जो हमारे पाकिस्तानीज़ बाहर के ममालिक में काम कर रहे हैं वो Pakistan के लिए क्या किरदार अंजाम दे रहे हैं?
Pakistan का नाम रोशन कर रहे हैं वो वो कि, वो किसी भी फील्ड में है, अक्सरियत उनमें जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, चाहे वो बिज़नेस में कर रहे हैं।
सही काम कर रहे हैं, मेहनती हैं।
अभी मैं यहाँ ऑस्ट्रेलिया गया था तो मेरे होस्ट थे हाफिज़ शाहिद इकबाल साहब वहाँ पे, तो वहाँ पे उन्होंने एक बिज़नेस कम्युनिटी जो थी उनके साथ मेरी उन्होंने एक सिटिंग अरेंज की। उसमें ऑस्ट्रेलिया से बहुत से दोस्त जो हैं वहाँ पे शरीक हुए। मैं वहाँ पे जो Pakistan में बिजनेसमैन है मैं उनसे वहाँ मिला। बहुत वहाँ पे उनका नाम है गाड़ियों के बिज़नेस में और मुख्तलिफ़ जो कारोबार हैं, इसी तरह जो जॉब करते हैं। देखें, मैं आपको एक बात बताऊँ, वो उस सिस्टम को जहाँ वो साल साल से रह रहे हैं उस सिस्टम को वो अडॉप्ट कर लेते हैं, चाहे वो कारोबार कर रहे हैं चाहे वो जॉब कर रहे हैं, वो उस सिस्टम के मुताबिक अपने आप को चलाते हैं।
जी। क्योंकि सिस्टम रिजिड है, सिस्टम नहीं चेंज होगा।
सिस्टम सिस्टम नहीं चेंज होगा।
हाँ, गुड।
मैंने आ, मैं आ, ऑस्ट्रेलिया में ब्रिस्बेन में ताहिर ख़ान और वकास और बहजाद असलम हमारे भाई हैं, तो इन्होंने वहाँ पे मेरे लिए एक फ़ंक्शन अरेंज किया।
जी।
तो मैंने वहाँ कहा लोगों से, मैंने कहा जी आप तो पाकिस्तानी, वहाँ बेशुमार पाकिस्तानी इनवाइटेड थे, तो मैंने कहा जी आप तो यहाँ पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं यहाँ पुलिस चीफ को मिला हूँ सिडनी के, और मैं यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के मिनिस्टर जो कल्चर हैं उनसे मिला हूँ और दो तीन मेयर से मिला हूँ, तो उन्होंने तो पाकिस्तानियों की बड़ी तारीफ़ की है।
जी।
वो तो जो सिडनी के पुलिस चीफ हैं वो तो कह रहे हैं कि यहाँ पे किसी पाकिस्तानी ने कभी कोई क्राइम ही नहीं किया और हमारे पास कभी थाने में किसी पाकिस्तानी की कोई, तो मैंने कहा यार आप तो बड़ा ज़बरदस्त हैं। तो वहाँ पे एक साहब उठे और उन्होंने मुझे कहा, उन्होंने कहा जी कि बट साहब आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन आप यकीन करें कि हम ठीक नहीं हैं, इनका सिस्टम हमें ख़राब होने ही नहीं देता, आप हमें Pakistan ले जाएं हम दोबारा ख़राब हो जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि इनका सिस्टम इतना मजबूत है, इतना ताकतवर है कि हम उसमें कोई ख़राबी कर ही नहीं सकते, और ख़राबी करेंगे तो हम सौ बार सोचेंगे।
हम नहीं कर सकते।
तो इसलिए उस सिस्टम के मुताबिक वो मेहनत कर रहे हैं, उस सिस्टम के मुताबिक वो कारोबार कर रहे हैं, उस सिस्टम के मुताबिक वो जॉब्स कर रहे हैं। और ज़ाहिर है जब वो आ, अच्छा काम करेंगे, हालांकि उस सिस्टम के मुताबिक कर रहे हैं, लेकिन नाम Pakistan का रोशन होगा कि ये पाकिस्तानी है।
हाँ, देखिए, हाँ। और देखिए हमें चेंज होने की सलाहियत है अकॉर्डिंग टू दी सिस्टम. हम तो बस वेट करें कि एक अगला सेकंड हमें मिले, हमारे Pakistan का सिस्टम थोड़ा सा बेहतर हो, तो we are ready to work, we are ready to sacrifice our working hours, our duties, responsibilities.
देखिए हम हमने अपने आप को ना एक ऐसे लोग लोगों या एक ऐसे हजूम या ऐसी कौम की तरह बना लिया हुआ है कि दुनिया अब ये समझती है और शायद ठीक ही समझती है कि जब तक हमारी दुम पे पाँव नहीं आता ना, हम आज आप ट्रैफिक सिग्नल जो है उसकी खिलाफ वर्जी करने की सज़ा दो महीने जेल कर दें, कैद कर दें या उसका दस हज़ार रुपये जुर्माना कर दें।
जी। हम नहीं काम करते हैं।
मैं देखता हूँ कैसे कोई जो है वो ट्रैफिक सिग्नल की खिलाफ वर्जी करता है। इसी तरह आपके जो दीगर जो क्राइम होता है, तो आप अपने जो एक सज़ाओं का निज़ाम है और जो अदल का जो निज़ाम है, उसमें आपको जब तक आप इनकलाबी नौइयत की तब्दीलियाँ जो हैं वो नहीं करेंगे, वो नहीं एक ऐसे सिस्टम को लेके आएंगे, तब तक अगर आपने यहाँ पे जो है अजीब बात ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे हुक्मरान सिस्टम ठीक करें और हमारे हुक्मरान चाहते हैं कि हम सिस्टम ठीक करें, तो हम एक दूसरे के जब तक वो वो रहेंगे तब तक सिस्टम तो मज़ीद ख़राब ही होगा।
जी, बिल्कुल रिजिड स्ट्रिक्ट सिस्टम। हम्म। हम चेंज हो हाँ जी। ब्लेम गेम्स चल रही हैं, मिलजुल के कुछ। पिछली जो गवर्नमेंट थी उसमें सिग्नल्स के ऊपर काफ़ी वो था, क्या कहते हैं, वार्निंग्स थी और रिजिड था। जैसी गवर्नमेंट चेंज हुई तो हम सब ने देखा कि किस तरह से सिग्नल्स को मतलब खिलाफ वर्जी की जा रही है। अच्छा मुझे सर ये बताएं कि मेहमान नवाज़ हैं आप माशाल्लाह, आपके घर में जो भी आए आप उसको उसकी बहुत अच्छी खातिर तवाज़ो करते हैं। तो जो फॉरेनर्स होते हैं उनको आप बहुत प्यार से आप उनका इस्तकबाल करते हैं, आप you
foreigners ही कहना चाहिए, गोरे गोरियां कहेंगे तो फिर तो हम भी गोरे हैं, हमारा रंग भी कोई काला नहीं है, आप भी गोरी हैं, मैं भी गोरे ही हूँ।
<laughs>
<laughs>
तो सर आप ज़ाहिर है you have a great talent and you are a very hospitable man, आप सबकी इस्तकबाल करते हैं। तो ये बताएं कि उनको पसंद आता है, वो क्या फीडबैक देते हैं, उनको पसंद आता है यहाँ का सकाफत, यहाँ के आर्ट्स, कल्चर, हेरिटेज, मतलब उनका रिस्पॉन्स क्या होता है जब वो Pakistan आते हैं?
अच्छा, मेरे घर में ना बहुत सारे, चूँकि मैं दुनिया में जाता हूँ तो वहाँ बहुत सारे दोस्त हैं फॉरेनर्स, तो वो आते रहते, जब Pakistan में आते हैं जैसे वो हमारी बाहर मेहमान नवाजी करते हैं, हमें भी मौका मिलता है, हम उतनी तो नहीं कर सकते लेकिन कोशिश करते हैं कि उनसे, तो हम भी करते हैं।
जी।
तो अक्सर मेरे घर में ये सारे लोग इकट्ठे होते हैं। पिछले दिनों भी कोई चालीस के करीब जो है वो मुख्तलिफ़ मुल्कों से लोग आए हुए थे। पिछले साल मैंने कवाली नाइट की, तो उसमें भी बहुत इंजॉय किया लोगों ने।
जी जी। नाइस।
तो वो बड़ा मज़ा करते हैं जब हम कवाली शवाली होती है हमारी, तो उसमें वो डांस करते हैं। और ख़ास तौर पे जो हमारे खाने हैं, अच्छा लास्ट टाइम जो वहाँ यूरोप के सोलह मुल्कों से आए हुए थे, तो मेरी बेगम ने कहा कि, मैंने उन्हें कहा कि जो हमारे Pakistan के ख़ास तौर पे हमारे जो बटों के, कश्मीरियों के ट्रेडिशनल खाने हैं ना, हरीसा, हलीम और इस टाइप के और देसी मुर्गा, इस टाइप के खाने बनाए।
जी जी।
तो उन्होंने कहा कि वो तो ये खाने नहीं खाएंगे, वो तो उसने साथ फिर जो है ना कोई सैंडविचेस बना लिए, कोई और रोस्ट कर लिया, इस टाइप की कुछ चीज़ें जो आम तौर पे हमारे ये पसंद करती है गोरी दुनिया, तो इस टाइप की चीज़ें बना ली कि चलें साथ ये भी हो तो ये ना हो कि हमारे खाने पिट जाएं और वो ना खाएं।
जी, जी। हम्म।
तो ये आप यकीन करें कि जितने देसी खाने थे ना, मतलब दाल चावल थी, हरीसा था, सिरी पाए थे, भटूरे चने थे, सब ने वो खाए।
सब पसंद आया।
और जो हमने ये सोच के बनाया था कि ये वो उनके खाने हैं तो ये वो खाएंगे, वो उनको उनकी तरफ उन्होंने देखा भी नहीं।
अच्छा।
तो वो हमारे खाने वो हमारे खाने बड़े पसंद करते हैं।
स्पाइसीज और ये सब चीज़ें उनको बहुत पसंद आई।
हमारा जो ट्रेडिशनल फूड है वो उन्हें बड़ा पसंद है। हमारी सकाफ़त समझ नहीं आ रही होती। अब जब कवाली हो रही होती है तो उनको क्या समझ आ रही है कि ये अमीर खुसरो का कलाम है, बाबा बुल्ले शाह का कलाम है, मियाँ मोहम्मद वो क्या, वो अपने अंदाज में उस पर झूमते हैं, अपने अंदाज में उसको जो है वो इंजॉय करते हैं।
या वो दुख बयान कर रहे हैं या मोहब्बत बयान कर रहे हैं। हम्म।
तो बहुत ज़्यादा वो खुश होते हैं यहाँ पे आके।
कवाल आपने कौन सा?
शुएब अब्बास हमारा एक बहुत एनसीए में वो म्यूज़िक पढ़ाते हैं आ, हमेशा वो आ, मैं उनसे बड़ा मुतासिर हूँ, तो उनको हम हमेशा बुलाते हैं।
ठीक हो गया।
आ, वो ए, ये पिछले दिनों में वो जो मेहमान हमारे आए हुए थे, तो मुझे वो एक गोरी ने एक वीडियो क्लिप दिखाया, तो उसने कहा कि जब हम आएंगे आपके पास तो हमने इसको सुनना है।
अच्छा, मुझे था राहत तो नहीं बुलाया आपने कहीं?
तो मुझे बड़ी हैरत हुई कि वो मुझे किसका वीडियो क्लिप दिखा रही है कि वो इसको सुनना चाहती है। वो नसीबो लाल थी।
ओह नाइस।
यानी उसने कहा कि ये मैंने एक बार इसका वीडियो क्लिप देखा था सोशल मीडिया पे, आ, वो क्या उसको कहते हैं, वे तू विछड़न विछड़न करना है, पंजाबी गाना।
कौन सा गाना था? ओके,
तो वो उसने मुझे दिखाया, उसने कहा कि ये इसका म्यूज़िक बहुत अच्छा है, इसकी वो जो है क्या उसको कहते हैं बड़ी इसमें। तो उन्होंने कहा कि जी जब आप हम नेक्स्ट टाइम आएंगे तो हमें आपने नसीबो लाल को सुनवाना है।
गुड, नाइस।
तो देखिए अब उनको पंजाबी ज़ुबान की क्या समझ है, लेकिन वो आ, वो बीट और वो जो चीज़ें
वो बीट, वो जो वाइब्स होती है, वो एनर्जी। सर मुझे ये बताएं कि जिस तरह हम लोग यहाँ पे मेहमान नवाज़ हैं, पाकिस्तानी तो ज़ाहिर है हमारा एक इस्तकबाल करने का तरीका डिफरेंट होता है, बहुत अच्छा है। तो जब हम लोग बाहर के मुल्क जाते हैं, जब आप जाते हैं, तो वो जो फॉरेनर्स हैं उनका भी इस्तकबाल करने का और मेहमान नवाज़ी ऐसी ही है या थोड़ी डिफरेंट होती है?
नहीं, उनकी मेहमान नवाजी में वो जो होती है ना दिखावे की चीज़ें जो हमारे यहाँ बहुत होती हैं, और ऐसी चीज़ें जिनमें पैसे का बहुत ज़िया होता है, हम वो करते हैं, वो उसमें नहीं करते।
जी, नहीं होती है।
बस उनकी मेहमान नवाजी ये है कि आप उनके पास गए हैं ना, उन्होंने आप आप किसी मेयर से मिलने के लिए गए हैं, किसी मुल्क की, गोरे मुल्क की, यूरोपीय मुल्क की, या उनके किसी मिनिस्टर से मिलने के लिए गए हैं, तो उन्होंने आपके आगे चाय या कॉफ़ी का एक कप ला के रख देना है।
जी। हम्म।
और ज़्यादा से ज़्यादा कभी होगा तो उसके साथ कोई छोटी मोटी सैंडविचेस या इस टाइप की चीज़। और उन्होंने आपसे नहीं कहना कि जी आप ये कॉफ़ी पिएं, ये ठंडी हो रही है, उन्होंने रख दें।
बस रख देंगे and you have to okay good.
अगर आपका जी चाहता है तो आप पिएं, अगर आपका जी चाहता है तो आप उसको नहीं नहीं वो फोर हम तो जो हमारी हालत है, हम तो अपने मेहमानों को, अभी आप देखिए मैं ये तीन चार दिन पहले मैं एक दोस्त के घर गया तो डिनर पे, तो पेट मेरा उस दिन ज़रा अपसेट था।
Hmm. They will not force you. <laughs> Pakistan में तो कुछ और होता है। <laughs>
अब उन्होंने खाने बनाए हुए थे, तो उन्होंने कहा, मैंने कहा मैं नहीं खा सकता, मेरा पेट अपसेट है, और खाने भी ऐसे हैवी किस्म के घी वाले बनाए हुए थे। मैंने कहा जी मैं तो इंटामाइजोल ले रहा हूँ, मेरा पेट अपसेट है। वो कहते हैं नहीं तुसी बिस्मिल्लाह पढ़ के खा जाओ, तो कुछ नहीं होता, वो खा जाओ बट साहब तुसी बिस्मिल्लाह पढ़ के खा जाओ।
पर आपने किया यही, आपने यही टोटका किया है।
मैं <laughs> नहीं, मैं आप क्या आपको क्या बताऊँ कितनी मिन्नत की मैंने। मैंने कहा अच्छा ये एक एक नवाला जो है वो मैं ले लेता हूँ। मैंने फिर अपने पेट को नहीं देखा, उनके प्यार को देखा। तो हमारे यहाँ तो ये कहते हैं कि जी आप ये खाएं, मिन्नत करते हैं, वो कहते हैं कि आपने हमारी इंसल्ट की अगर आप नहीं खाएंगे तो।
ये बिस्मिल्लाह से एक वाक़या है।
हमारा ज़रा और तरह का कल्चर है।
ज़ाहिर है मैकेनिक्स जो होते हैं, मैकेनिक की दुकानों पे जो गाड़ियाँ ठीक करते हैं, हाथ काले हो जाते हैं, इस तरह के काम ही उनके ऐसे होते हैं। तो किसी ने ना कोई मुझे बता रहा था किसी ने हाथ धोए बगैर ना रोटी और खाना खाने लगा। तो किसी ने पूछा क्या भाई आप हाथ नहीं धोएंगे, पानी शानी नहीं होगा पास? कहते नहीं नहीं मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ ली है।
<laughs> हाँ, हमारी बिस्मिल्लाह में, हमारी बिस्मिल्लाह में अच्छा ये एक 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 ये ईमान या नियत आप आप कह लें, हो सकता है कि वाकई उसके बिस्मिल्लाह पढ़ने से उसके हाथ के सारे जो है ना, बहरहाल ये एक है वो एक
लेकिन देखिए छोटी छोटी बीमारियाँ, एक नीयत, वो एक ईमान भी है, ठीक है, लेकिन अल्लाह माफ़ करे, इस्तिग़फ़ार, लेकिन ठीक है अपना ईमान भी मजबूत होता है, लेकिन कुछ चीज़ों की एहतियात ज़रूरी है।
जा ऐसे ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं।
ऐसा नहीं कि अब आप नाले का पानी पी ले, बिस्मिल्लाह पढ़ लिए भाई बैक्टीरिया मर जाएंगे, हाँ ऐसे नहीं है ना।
आपका दीन, आपका दीन भी, आपका दीन भी आपको कहता है भाई आप आप ने बिस्मिल्लाह पढ़ ली है तो क्या आपका दीन आपको ये कहता है भाई?
हम्म जी जी
वो कहा गया है ना कि सफाई जो है वो निसफ ईमान है, तो सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ लेने से तो सफाई जो है वो उसका निसफ ईमान नहीं हो जाता ना आपका।
निसफ ईमान है। जी जी वो तो ज़रूरी है ना। जी
बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ें, और सिर्फ ये नहीं है कि खाना खाने से पहले पढ़ें, वो तो हर काम करने से पहले आप पढ़ेंगे, उसमें एक बरकत और ताकत जो है वो होगी।
बरकत पड़ती है बेशक। हाँ जी
लेकिन सफाई जो है वो तो असल चीज़ है।
बिल्कुल ठीक बात की आपने। अभी तो मेरे जहन में इतने ज़्यादा सवाल आते हैं कि we are just running short of time right now, लेकिन obviously we are getting back again into the next episode, और तब हम और भी बहुत बातें करेंगे। आपकी ट्रैवल डायरीज अभी ख़त्म नहीं हुई, उसको भी आ, हम उसके हवाले से भी बात करेंगे और भी बहुत से डिफरेंट सर्टन टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
अभी जो आपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी, Pakistan की इमेज, उसके स्टैंडर्ड्स, कंसेप्शन, परसेप्शंस जो ओवरऑल पाकिस्तानीज़ की है, ओवर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की, फॉरेनर्स की है Pakistan को लेकर, वो बताइए। And there was a lot of information जो आपने मेरे से शेयर की, एंड I just hope कि हमारी ऑडियंस को भी पसंद आई हो। And if you guys have any queries just let us know in the comment section below down.
The Samaa Podcast today's episode, and thank you guys for watching us today. Thank you, sir, for being here, and thank you for sharing such a crucial information regarding travel, overseas Pakistanis, and much more, which is relevant and connected to Pakistan, of course.
आपका शुक्रिया, thank you very much.
So thank you guys for watching us today. Stay tuned. Do not forget to share, like, and subscribe our Samaa Podcast. Bushra Khan's leaving till to date, and I will catch up with you guys in the next episode. Bye-bye.